दोस्तो हाजरां एक होर रिपोर्ट लाके चैनल रितेश लखी अन्फलाग दी मेरी आज दिस रिपोर्ट विच मैं एक बहुती गंबीर मामलोते गालवा थोड़े नाल कारनी हैं। दोस्तो आज मैं गाल करांगा पंजाब दे एक पत्रकार उत्ते आए संकट दी। देश या पंजाब दे पत्रकार उत्ते नी, बलकि एस नू साड़ी पत्रकारी ता दे उत्ते संकट कहा जायता बैतर होएगा। पंजाब दे मुहाली दे रैंड वाले एक ताकड पत्रकार इन्वेस्टिगेटे खोजी पत्रकार रजिंदर सिंग तगड़ नू पंजाब पुलिस मुहाली पुलिस ने गिरफतार कर ले आ है सोबा नू अदालत दे बिच पेश किता जाना है तकरीबां दो दिन दी पुलिस रिमांड उत्ते उन्हों रख्या गया है इल्जाम खुल के नहीं मैं तो नू दा सकता क्योंकि जाद मैं रिपोर्ट बनाई उस बक तक पंजाब पुलिस ने सुप्रीम कोट दी मैंडिट दे हसाब नाल जेड़ी एफाईयार नाल दे नाल अपलोड होनी चाहिए यह वेब साइट उत्ते उस नू अपलोड नहीं सी किता सो मैं खिमादा याचक हैं कि रजिंदर सिंग तगड दे खिलाब केड़े दूशन केरे इल्जाम लाए गए ने मैं उना बारे जादा वेरवेथ होनू नू नहीं दे सकता हां कुछ अंदाजा लान दी कोशिश करांगे क्योंकि रजिंदर सिंग तगड कुछ हफते प पुलस नू ए निर्देश दिते जानदेने कि रजिंदर सिंग तगड दू गिरफतार करन तो पहला सत दिन दा नोटिस उना नू दिता जाए एसली उना नू समवन उना नोटिस पुलस बलो पेजी भी गए लेकिन दस्या जानदा है कि एक होर मामले दे बिच रजिंदर सि तगड ने अजेहा की कारलिया हो सकता है जिस दे कारन उना नू पुलस ने हिरासत विच ले आए दोस्तों मैं रजिंदर सिंग तंगड देनाल मेरी जानकारी जानद पचान पिछले कई साला दी है इनफैक्ट उना दा चैनल पंजाब दस्तावेज जिस उत्ते ओ तकरीबन साड़े चार सो तो बाद रिपोर्टा बना चुके ने एस चैनल दा ना दस्तावेज मैं ही उना नू सज़स्ट किता सी जिस तो बाद उना ने दस्तावेज दे अगे पंजाब लाया ते एस मैं आर दी जमीन दे ना जुड़ी हुई दस्तावेजी खोजी पत्रकारीता कार रहे ने उस पत्रकारीता दी लोड सिर्फ पंजाब नू नहीं बलकि अज़ पूरे देश नू है ते पंजाब दा दुखांत है कि आज एस पद्दर दे मैं आरी पत्रकार नू एक जिली दी लेगी फाइनली अदालता दे विच केसा ने निबढ़ना हुंता है ते सानू पंजाब पुलस दे कन्विक्शन रेड़ दा चंगी दना पाता है लेकिन आज मैं एस मामले जिस विच रजिंदर सिंग तगड़ दो इंप्लिकेट हुंदा हुए आपा वेख्या है लगरीब पत्रकार नों तूसी गिरफ्तार कर देओ ते ओवी कजे है केस दे भी चिस दाज मां तो नों बैक्ग्राउंड पिशौकड दसागा तो नों हैरानी होएगी कि रादर देने इस मामले दे विच या जड़े मामले दे विच आज रेजिंदर तगड़ दो गिरफ्तार किता मामले दे विच तगड़ दे कुछ होर अजे है विसल ब्लोर्स नों गिरफ्तार कीता गया है उस दी डिटेल ते उस दी गहराई दे विच ता पाजामा गये लेकिन उस तो पहला मैं रजिंदर तगड़ दे पत्रकारी ता दे मैयार दी थोड़ी जी गाल कारनी जरूर चाह दे सी कि मैंनु इस मीडिया बारे ओनलाइन या कंप्यूटरा बारे जादा जानकारी नहीं है लेकिन मेरे चैनल न्यूस डेटलाइन पंजाब उते कुछ ख़बना करन तो बात रजिंदर तगड़ कॉन्फिडेंट होई जिस तो बात उन्हानने अपने चैनल नों खोलन द किता, जिकर मेरे नाल किता, महाली दे एक होटल दे विच्छ बैट के साइड़ी मुलाकात होई थे उन्हानने कहा कि योत दे साथ बहुत अच्छा है. उन्हानु नाल दे नाल पसांदा आया थे उन्हानने अपने चैनल दाना पंजाब दसताबेज राख लेया। दोस्तो उस चैनल न्यूज डेट लाइन पंजाब उत्ते जड़ीक खबर रजिंदर तगड़ ने किती में उसना जिकर करना चाहेंगा। उस तो पहला पीटीसी चैनल दे विच जदो रजिंदर तगड़ काम कार रहे सी। उस पक मैं न्यूज 18 पंजाब दे विच सी एक जूरी अवार्ड पत्रकारिता जगतना जुड़े हुए अवार्ड दी जूरी दा मैं हिस्सा सी मेरे सामने कुछ खोजी रिपोर्टां आई यां जिस पंजाब विच रेते दे नजायज माइनिंग दे उत्ते दो ऑपरेशन एक न्यूज 18 पंजाब दे पत्रक कार रजिंदर तगड वनों जूरी ते सामने आया उस रिपोर्टिंग दोरान रजिंदर तगड दा कैलिबर मैं देख चुकी है कोई जान पचान दे मोताज कदे भी नहीं रहे लेकिन रजिंदर तगड ने जेड़ी स्टोरी चैनल न्यूज देटलाइन पंजाब यानि की मेरे प्लैटफॉर्म ली आज तो एक देड़ साथ पहला किती तो नो याद होएगा पंजाब दे मुख मंत्री पगवंत मान देनाल जुड़या हुए एक अजेहा वाक्या सी जिदो की जर्मनी तो एक फ्लाइट बोर्ड कर दे समय ओस फ्लाइट दे डीले होन या फिर पंजा है मैं के रिपोर्ड बना सकता है मैं रजिंदर तगड़ नो गया कि तुसी रिपोर्ड बनाओ लेकिन आई नीड टू बी मोर्शॉर क्योंकि पंजाब दे मुख मंत्री था मामला है इस तरीके दी कोई भी जानकार्या द्य दूरी जानकारी दे उतने को रिपोर्ड बान द जानकारी रिजंदर तगड़ वनो दित्ती गई जिसनू बात दे विच पलिटिकल लेवल दे विच भी कई थांकोट किता गया उसनू पंजाब सरकार वनो रिफ्यूट नहीं किता गया जैने कि पंजाब सरकार ने उस इंफोर्मेशन दी जिनी वरासिटी सी उसनू कदे भ गड़ी पत्रकारी दा स्टैंडर्ड दोस्तो एस बारे गालकारणी दो कारना तो जुरूरी सी एक कारण एक कि मैं फर्स्ट हैंट रिजंदर तगड़ी चरनलिजम नू समझ दा दूसरा जो प्लाटफॉर्म दे उत्ते उन्हाने कम किता जिस लेवल दा कम किता साड़े चा गड़ी चरनलिजम नू किनने पहे मिले ता मैं नू नहीं पता क्योंकि शायद पंजाब पुल से ही लपन दी आज कोशिश का रही होगी लेकिन मैं कहा सकता है कि जे रिपोर्टा नू दखान दी बजाए इननू दबान दे पैसे मिलने शुरू हो जन ता आज रिजंदर त गड़ी करोड़ पती होएगा एक गाल एस वास्ते थो नू समझानी जरूरी सी थे होना आपना आवांगे उना संभावित दूशना बारे इलजामा बारे जो की तगड़ी लगए हो सकते ने कि संभावित एस वास्ते FIR जे लोड नहीं होएगी, अपलोड नहीं होएगी, या उनलाइन नहीं कीती जाएगी, ता फिर संभावित दूशन ही होंगे ना, लेकिन मामला एक बहुत ही वड़े कुटाले देना जोड़ता है, जिसनों लेके एक मोर्चा पिछले कुछ साला द दा रहा है, एक बड़े बड़े पंतर दा फरजी बाड़ा, जिस विच दरजना नहीं बलके सैंकणा लोग शामल ने, जिना भी चो कुछ अफसर एस वक्त मुहाली पुलस दे विच तनात ने, ते रजिंदर सिंग तगड़ ने बाए ने उना अफसरा दे ना लाके, निश जाके देख सकते हूं, लेकिन होया की, होया कुछ भी नहीं, एन्ने सबूत, एन्ने एबिटेंस, एन्नियार रिपोर्ट्स, इन्योफेस जनरलिजम दे बावजूद, पंजाब दे सीनियर पुलस दे दिकारियां, डीजी पी ते उस तो थले, विजिलन्स डारेक्टर दी, अखांदे सामने जो कुछ हुंदा रहा, उन्हां मामने देविच एक की कारके उन्हा विसल ब्लोर्ज नूहीं जेलना देविच पाता गया, ते आखिर देविच, जड़ा सरोकार ते जड़ा कंसर्न मेरा है, क्योंकि रिपोर्टा रिपोर्टा रहा है, मैं उन्हां बारे क अगरे खुद रिपोर्ट्स नहीं बनाई है, लेकिन आज मैंने उस मुद्योते गालकार नी पैरी है, साड़ा सरोकार या मेरा सरोकार आज है कि रजिंदर सिंग तक गड़ी के पत्रकार एक दस्तावे जी खोजी पत्रकार नो आज सलाख खाने पिछे क्यों पेज़ा जा साथियो शिडूल कास्तां दे फर्जी सर्टिफिकेटां दे एस फर्जी वाडे दा सब तो पहला परदाफाश विसल ब्लो करन दी कोशिश किती पंजाब पुलस दे अपने एक एएजी पत्र दे दिकारी ने असिस्टन इंस्पेक्टर जेनरल जो की एएजी हुमन राइट मलविंदर सिंग सिद्धू तुसी खबरां पहला सुन चुके हो एस वक्ट जेल दे विच ने उननों दे खिलाब भी कई मल्टिपल केस एसे लड़ी दे विच रिजिस्टर किते गए ने ते प्रॉबेबली रजिंदर सिंग तगड़ दो भी मलविंदर सिंग सिद्धू द बेटी जिस डा डाइवोर्च होया जिस व्यक्ती यानि जिस लड़के दे नाल इना दी बेटी दी शादी होई सी ओ व्यक्ती सीक आई-एस आफिसर हर्प्रीत सिंग उन हरप्रीत सिंग दे डाइवोर्स तो बाद मलविंदर सिंग सिद्धू उन्हों पता लग दाए या कहली विशाय तो उन्हों पहला पता होबे उन्हों ने एस चीज़नों चुकना मुनासब नहीं समझा बाद दे भी जे तो डाइवोर्स होगे अपनी बेटी दे नाल उन्हों दे जवाई दे संबंध बिगडगे डाइवोर्स होगया उस तो बाद उन्हों ने हरप्रीत सिंग दे खिलाप शिकायत देती ते पता ही लग गया कि एक नकली स्चिडूल का सर्टिफिकेट दे अधार उते हरप्रीत सिंग ने अपनी नौकरी हासल किती इमाजन एक आईएस ओफिसर एक सीनियर ब्यूरोक्रेट ते जहे कुछ होर ब्यूरोक्रेट्स भी हैगे ने जिना दा ना उस पहरिस्ट उस लिस्ट दे बिचे है उनना लोका दी गिनती दे बिचे है जिना ने फरजी सर् बनाके नौकरियां हसल किती है तरजी दे उत्ते पैल देदार उत्ते नौकरियां उननों बिलिया थे उनना ने कई लोका दा हक मारया हुएगा मलविंदर सिंग सिद्धू दा अपनी बेटी दे डैवोर्स केस तो बाद इस केस दे भी जड़ा इंटरस जा गया अपने सापका जवाई हरप्री सिंग दी गहराई दे उननने जाके दो परताल किती होस्तो बाद उनननों इस पूरे दे पूरे कोटाले दा पता लगया गलती मलविंदर सिंग सिद्धू ने की किती गलती मलविंदर सिंग सिद्धू ने एक किती कि जदों इस मामले दे उतफ्तीश कार रहे सी एक बहुत ही वड़े पद्दर दा फैलिया होया फर्जी वड़ा एक रैकेट उनना दी समझ बिच आ चुका सी बहुत से अजे हे हेटले पद्दर दे मलाजन दे करमचारी सीनियर अधिकारियां दे ना सामने आ चुके सान जिना दे बाबत तथानू सरकारां दे सामने रख्या गया पंजाब सरकार ने देश दिया अदालता दे विचे इस चीदों बन्या कि फर्जी शिडूर कास्ट सर्टिफिकेट दे उत्ते लोकानू नौकरियां मिल चुक्या ने लेकिन आज तक ओ लोग अपनी नौकरियां तो हटाए नहीं गए इना चो कुछ अजेहे लोग भी सन चोकी पंजाब पुलस दे मुहाली जिले दे करमचारी सन थोड़ेते आनविच होएगा पंजाब विजलन्स बीरो दे एक बेहद इमानदार अफसर बनने जानवाले मनमोन शर्मा जिना ने 50 लग खर पे रिश्वत दी पेशकारी नो ठुकराता सी पंजाब दी साफका कांगरेस सरकार दे समय इंडस्ट्रीज मिनिस्टर रहे सुन्दर शाम रोड़ा जिना नो रंगे हती विजलन्स बीरो ने एक रेड विच जीरक पूर्टेक मौत गिरफतार किता सी उननो कई महीने तक जेल विच रख्या गया सुन्दर शाम रोड़ा दे उस उटाले दा उस इंडस्ट्रियल प्लॉट स्कैम दा परदा फाश करन वाली टीम दे मुखी परदे फाश करने शुरू करते ने उस तो बाद एक फ्रंट बन जानता है एक्टिविस दा एक फ्रंट जिसनों ना दिता जानता है रिजर्वेशन चोर फडो फ्रंट उने एक पासे एक फ्रंट यानि कि रिजर्वेशन चोर फडो फ्रंट दी जन तक महिम शुरू हो चुकी हूं दिया ते दूसरे पासे पंजाब पुलस दे AIG Human Rights मलवेंदर सिंग सिद्धू वखवख सरकारी दरफतना देवी जाके रिकॉर रिकॉर्ड कठा करना शुरू करते ने रिकॉर्ड केड़ा जाली शिर्यूल का सर्टिफिकेट आ दे उत्ते नौकरी हासल करने वाले अफसरा दा रिकॉर्ड दोस्तों इसने विच किड़ी कबड़ी गल्ती सी ना ता किड़ा कशूर सी जिक AIG Human Rights जाके इस रिकॉर्ड नों जिसनों उना ने अदार बनाया अपने उस डेटा बेस दा जिसनों एस फ्रंट रेजर्वेशन चोड फडो फ्रंट दे कारकूना दे नाल सांजा किता गया शेर किता गया थे एस जन तक महीम नों अग्गे बदाया गया एसे महीम दा हिस्सा बन देने रिजिंदर सिंग कितियां बैक टू बैक उना दे रिपोर्ट आईयां अपनिया रिपोर्ट ना दे विच उना ने सारे ही उना अफसरा मुलाजमा दा ना लैके उना नों संबोधन करके उना दे खिलाफ रिपोर्ट ना भी बनाईयां ऑफिशिल वर्जन हासल करना दी कोशिश भी किती पंज विजिलन्स ब्यूरो दे सीनियर अफसरा देनाल मुलाकातां करके, इस पूरे दे पूरे कोटाले बारे उन्हानू जानू भी कराया, अपनी रिपोर्ट्स तो, अलावा होर बहुत से फैक्ट्स हैं जो की अफसरा नू दित्ते गए, सांजे किते गए. उन्दोस्तो जदो इस मामले दे विच सीनियर अधिकारियां दी नॉलेज दे विचे पूरा दा पूरा मामला सी, ते हर लोडिन दी जानकारी उनानू मिल दी पई सी, कायदा था ए बनदा सी की मामले दी की सरपकी जान चुन्ती, एक स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम बठा जान्च हो पाई, अबाव बोर्ड नूट्रल ओफिसर्स बे दाग अफसरा वन्नों इस जान्च नू कीता जाना सी, लेकिन जान्च नू विचलनस दे रह मुकरम ते छाड़ता गया, महाली पुलिस दे रह मुकरम ते छाड़ता गया, ते अजेहे दागी अफसर जो की उना युनिट्स है, उना डिपार्टमेंट दा हिस्सा सन, जिना डिपार्टमेंट्स वन्नों इस परताल नू कीता जाना सी, तो उसी खुद अंदाजा लगा सकते हो, कि जदों क्रिटिकल पोजीशन उते, ओ लो खुद बैटे होन, जिना नू उस जान्च ते परताल दा सेक टेकनिकली ते लीगली एस नू फ्रॉड या मिस्स रिप्रेजेंटेशन केहा जा सकता है, लेकिन दूसरी जड़ी गलती उसने किती हुस नू गलती कह सकते हैं नहीं कह सकते, एस दे उत्ते जाजमन तुसी खुद लो, ए जड़ा रिजर्वेशन चोर फडो फ्रंट सी, एस तो रिकॉर्ड कठा करन दी कोशिश कारदा प्यासी, ओ इस फ्रंट दी मदद करन दी कोशिश कारदा प्यासी, पंजाब पुलस ने जड़ा केस बनाया, ओ ए बनाया कि एक प्रॉपर गैंग है, मलविंदर सिद्धू, इस देना ली जड़ा रेजर्वेशन, चोर फडो फ् सकती है, दोस्दो एस दौरान हो की रिया सी, एस फ्रंट दा जड़ा लीडर सी, बलवीर सिंग आलंपूर, ओस नूँ विजिनस ब्यूरो, इसनू मैं कठत कह सकना, अपने एक ओपरेशन दे विच ट्रैप लगा के, रिश्वत लेंदे होया, एक्स्टॉर्शन कर दे होया, पढ़ना चांदी सी, एक कोशिच सी 500,000,000,000 लेके कुछ अजे हैं लोग जिन आनोपा डिको ऐ कहने हैं, अजे हैं लोग बलवीर सिंग आलंपूर दे पिंड जानदेने, बलवीर सिंग आलंपूर दे पिंड जान देने, एक चूठे केस दें लेचे, एक्स्टॉजन दे के उना दे ओफिस जो कि उना दे करों ही चालदा है एस बैठक देविच इस मीटिंग देविच मलविंदर सिद्धू भी होंदा है पुट मलविंदर सिद्धू दी के प्रॉब्लम जड़ी बेसिक प्रॉब्लम मैंनों समझ आई शाय दो एक शक्की व्यक्ति है एक जेहा आप सर जो कि हर वक्त जदों भी किते जानदा सी अपने नालिक माइक्रो रिकॉर्डर राखता सी यदि की लोग का दी अलबात उनों रिकॉर्ड करन दी उस्ती आदत सी ते दस्या जानदे कि जड़ी बैठक होई एस दी जड़ी कॉन्वर्सेशन सी मलविंदर सिद्धू ने रिक किती ते रिकॉर्डिंग की सी रिकॉर्डिंग एस ही जिसदा जिकर रजिंदर तगड ने अपनी रिपोर्टां दे बिच खुल के वेरी ट्रांस्पिरिंटली किता है कि उन्हां ने कहा कि मैं पंजाब दे डीजी पी ना लगाल करांगा चीफ विजिलन्स डिरेक्टर दे लगाल करांगा तो फर्जी मामले दे बिच बरवीर सिंग आलंपूर्ण नों फसांड दिया कोशिशां कुछ अफसरावनों कीतिया जारिया ने इस दे बारे आपा प्रॉपर ट्रैप लगावांगे पांज लाख दी बजाए पंदना लाखर पे दी मांग कर दे हैं जिस त तरीके दी प्लाइनिंग व्योंत बंदी कारनी पेंदी है ते एही व्योंत बंदी है सारे मिलके कार रहे हो सकते ने राजिंदर तक गड़नी अपनिया रिपोर्टां दे बीच एस दिदा प्रॉपर जिकर कीता है कि एस तरीके दिनाल उनने प्लान भी बनाया जिस दी जान प्लानिंग ते एस किसम दी प्लानिंग ताकी साड़े कारकून नो कोई गिरफतार ना करे असी काउंटर ट्रैप लगवा दिये एस सारिया कोशियां होंती है पैया सी लेकिन इसे दुरान गिरफतारी दा सिलसला शुरू हो जान दा ते सब तो जादा रड़क मलविंदर सि जो कि अपनी बेटी या अपने साब का जमाई वलनो जड़ा फरजी वडा शिडूल कार सेर्टिफिकेट दा किता क्या सी उसनों एक्सपोज करन दी कोशिश दे बिच एस फरजी वाड़े दी होर परता फरोलन दी कोशिश करता प्या सी सरकारी दफ्तरा आफसरां को जाके एक फ्रांट नो माली मद्द उसने दिती सी सब तो पर उसनों गिरफ़तार किता जानदा है वलवी सिंग आलम पूरनों गिरफ़तार किता जानदा है ते फाइनली दो दिन पहला रजिंदर तगड़ नो भी एक पूरा और एक्स्तौर्शन गैंग दा हिस्सा बनाके पुलस दोस्तो मैं समझना यह चाहांगा कि यह पंजाब दे विच फरजी शिडूल का सर्टिफिकेट से उते कुछ कुछ बलाजम करमचारी अफसर नौकरी कर रहे ने इस तक्थनु काटना किड़ा कबड़ा गुनाए इस दिली जेड़े भी हटकंडे अपनाए गए जे मलविंदर सिद्दू ने अपने आपनों जाके किते एए जी विजिलन्स एंटेलिजन्स कुछ भी दास्ता ओ ठीक है मि किल दो बयानी कही जा सकती है, लेकिन उस दी स्पिरिट उस दी नीद गित्थ है माड़ी सी। जिन्दर तगड़ नू नॉमिनेट करके उन्हों नाल दिनाल गिरफतार कर ला जाएगा अब आप पहला में अदालता देविच वेख्या है सीनियर अफसर सुमेश सिंग सैनी ते होर कई है जहे केसिज हैगे ने जिना देविच जदो इना अफसरा ने अदालता दा रोख कित है इनाना जड़ा बचाप आख है उसने शोर किता है कि सिर्फ एक मुकदमा नहीं जिस विच के लोग रिलीव मंगें जादेने एह हमेशा एस चीज़ा खच्चा जतांदेने कि सानु किसी होर मुकदमे देविच पड़या जा सकता है सानु एक ब्लैंकेट बेल दित्ती जा दित्ती गई होंती तो शायद उना ती गिरफतारी भी संबब ना होंती तो दोस्तो तुसी समझ चुक्या पूरा मामला की है पंजाब विच फरजी शिडूल का सर्टिफिकेट्स देख बड़े वड़े रैकेट दा परदा फास करन दी कोशिश करन वाले एक पुलस दे AIG, फरण्ट दे कुछ कारकून अधे एक अजाद पत्रकार आज टार्गेट दे है, निशाने होते हैं, दोस्तो जाजमेंट तुसी खुद ला सकते हो, मैं जे रिपोर्ट दी शुरुआत दे विच किया, कि आपा किसीनों कोई क्लीन चीट नहीं दन दे, आपनों अंदर दिया ना सिर्फ ए मामला, बलकि मोहाली पुलिस दे क्रप्ट प्रष्ट अफसर, जिना नों खुद फोन दे उते अफसर, यानि कि सीनियर जड़े विजिलन्स दे अफसर, इंक्लूडिंग मनमोल शर्मा, एक महिला पुलिस अफसर दे दो त्रितिन रिपोर्टा रजिंदर क्रप्ट कहनता होया, सुनाई दे रहा है, तो नों हैरानी होएगी, कि इना प्रष्ट, कथत प्रष्ट अफसरा नों, जिना नों इना दे सीनियर ऑफिसर भी करप्ट मांदे ने, इना नों आज जिना दे ओधना तो खलान वाला कोई नहीं है, और जिड़े लोग जिना दे नोटिस जो कि करलीव दे रूपिछ हाई कोट ने रिजिन्दर तक गड़नू दित्ता सी, ओस दे विच भी शैद एक दो दिन बचे होणगे, इस मामले दे विच उनादी गिरफतारी हो चुकी है, ओ नोटिस पिरड़ खतम होएगा, तो जड़ा 5 लाख तो 15 लाख वाला के पॉसिबिलिटी ए है कि रिजिन्दर तक गड़नू उस दे विच गिरफतार करके लंबा समा तक जेल दे विच रख्या जाए, दोस्तों इस पूरे मामले दे कटना चकर दे विच सब तो ज़्यादा चुबन वाली गल ए है कि पंजाब दे विच आज एक जेहा चीफ मिनिस उसी वे की चुक्के हो, कईया दे मुहा दे विच सरकारी इस्तिहाना दे गफे पाके होना दी जुमाना नो बंद करता गया है, बहुत कुछ पंजाब दे विच जेहाज रिपोर्ट नहीं हो रहा है, अज जे कोई अजाद पत्रकार, एक निरपक्त पत्रकार अपना एक पत्रकार अपने बूते ओते एक यूट्यूब चैनल शुरू कर लंदा है, एक प्लाटफॉर्म खड़ा कर लंदा है, जिते लोग आको या अपने दुखड़े ओस खोल रोंदे ने, ओलोका नी समस्यावानू इस सिस्टम दे करप्ट अंसरानू एक्स्पोज काता पया है, ता सिस्टम दी अखादे बीचो रड़क दा पया है, आज एक पत्रकार अपने रिपोर्ट दे शुरूआत दे विच किया से पत्रकारी ता संकट है, ते संकट तक किना साल पुराना संकट है, जिंदर तगड़ वर गे पत्रकारानू जिस तरीके दिना गिरफतार करके जेलना विच पाये जान दी है, कोशिशा ने, ओस आवाज नूँ, ओस स्पिरिट नूँ दमान दी कोशिश है, वैसे उस्पिरिट बची नहीं ह बैजन देने पॉड़कास्ट करन वाले, कोई पत्रकारी नहीं है गेने, पेड इंटर्व्यूज, फिक्स्ट इंटर्व्यूज करन वाले पत्रकार, नामनों, असल पत्रकारीता, दस्तावेजी ते खोजी पत्रकारीता करन वाले, रजिंदर तगड़ वर गे पत्रकार ने आज उनना सिर्फ एस वास्ते खड़न दी लोड है उनना दे साठे 400-500 रिपोर्ट ना दे बिच तुसी जाके देखूंगे थोनू पत्रकारीता दिसेगी एस वास्ते रिपोर्ट बढ़ी है हाँ जे रजिंदर तगड़ने कोई गलती कीती है कोई अजे ही मर्यादानों क्रॉस कारके उनना बलनों कोई गुना होया है कोई जरुम होया है उनननों सजाब बंढ़ दी मिलनी चाएदी है किसीनों भी मिलनी चाएदी जे असी गलती करां के ते मामले दे बिच थोड़े समने है कि ए लोग कुछ चुपान दी कोशिश नहीं करते पैसन बलकि दुनिया नूँ कुछ दखान दी कोशिश करते पैसन ते मैं इस चीज बार बार कहना है जेलना तो जे गैंक्स्टना दी इंटर्व्यू दखा के किसी चैनल ने चलाई हैं आप उस चैनल दे पत्रकार नूँ दोशी नाम निये उस ने इस सिस्टम नूँ एक्सपोज किता है उस सिस्टम दे पिछे जड़े दागी अफसर ने आज तुसी ओना नूँ अडेंटिफाई करन दी निशान दी कोशिश करो लेकिन आज ओ लोग कितना किते पिछों बैठके उजड़े यहां तारा ने उननों खिचते पहे ने ते आज पत्रकारा ना निर्पक्त पत्रकारा ना की हाल हुंदा पहे यह थोड़े सामने है अज़े भी मेरी आस्ति अमीद है कि महाली दे SSP पंजाब दे DGP दे पंजाब दे चीफ मुनिस्टर जे थोड़ी बहुत भी इनादे विच निया ते इंसाफ उत्ते पैरा दें दी एक स्पिरिट बच दी है तो ज़रूर इस मामले दे ते उच्पदर इंक्वारी करन मैं चाहिदी है तो दोस्तों आज इस रिपोर्ट नूँ मैं अत्थ ही रोकांगा मैं आस करणा कि इस रिपोर्ट दे विच मैं इस इश्यू नूँ एड्रेस करन दी जड़ी भी कोशिश कीती है उस दे विच मैंनू सीमित पद्रूते काम्या भी मिली है फॉलो आप तो टेकि सोन कोर्स एंड जस्टिस तो प्रवेल मैं आस जरूर करांगा कि जे लोग इतिफाक राख देने पत्रकारी ता दे इस बहुती वड़े सरोकार देनाल इस रिपोर्ट नूँ जित्थे वो मनासर समझ देने ओस नूँ पचान एड़ सेम पॉंट इन टाइम एर रि पॉर्ट लाएके छेती होईगी मुलाकात